Hello everyone, welcome back in our channel. दोस्तों आप सभी का स्वागत है, मैं हूं कपिल। तो दोस्तों आज आपने हमारे थंबनेल पे जो क्वेश्चन देखा था उसको सॉल्व करने का बहुत ही सिंपल मेथड हम समझेंगे। अगर कोई भी Non Perfect Square Root वाला नंबर आ जाता है तो आप उसका सिंपली आप वैल्यू बता सकते हो उसका। तो चलिए शुरू करते हैं अपना सेशन। ओके, तो क्वेश्चन दोस्तों आपका है under root seven is equal to question mark, इसकी वैल्यू क्या आएगी। ओके ना, अब हमें करना क्या, परफेक्ट स्क्वायर का तो हम इजीली निकाल सकते हैं। ओके, अब ये जो हमारा नंबर है Non Perfect Square Root वाला है। ओके, क्योंकि सेवन का स्क्वायर रूट हमें पता नहीं, अब हम निकालेंगे होता क्या है। अब करना क्या है आपको, अब ये सेवन है, सेवन के नियरेस्ट आपको एक ऐसा नंबर सोचना है जो किसी न किसी नंबर का परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए। जैसे कि नाइन है आपका, जो नाइन है आपका वो किसका परफेक्ट स्क्वायर रूट होता है, थ्री का। ओके, मैंने क्या बोला, एक ऐसा नंबर हमें सोचना है जो कि परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए किसी एक नंबर का, वो भी सेवन के नियरेस्ट हो। जैसे नाइन हमने ले लिया, सेवन के नियरेस्ट है और थ्री का ये परफेक्ट स्क्वायर होता है। ओके ना, अब करना क्या है हमें, जो ये थ्री है उसे आप यहाँ लिख लीजिए, थ्री को आप यहाँ पे लिख लेना है। ओके, अब इन दोनों नंबर्स का जो डिफरेंस है वो कितना है, आपको यहाँ पे लिखना है, वो टू है, राइट, वो कितना है टू। अब इस नंबर का डबल नीचे लिख दो, थ्री टू ज़ा सिक्स। ओके, इतना आपको करना है। अब बात आती है यहाँ पे प्लस का साइन आएगा या फिर माइनस का आएगा, वो आपको बताएगा जो गिवन नंबर है वो स्मॉल हो गया या फिर या फिर ग्रेटर है। जो गिवन नंबर है वो मेरा सेवन नाइन से छोटा आ गया, तो यहाँ पे आ गया माइनस। ओके, अगर मेरा ये ग्रेटर होता है इस वाले से तो यहाँ प्लस का साइन आता है। ओके, अब यहाँ पे आपको सिंपली कैलकुलेशन कर लेनी है, थ्री माइनस वन बाई थ्री हो जाएगा आपका ये, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स। ओके, अब यहाँ पे इसको आप सॉल्व कर लो, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन माइनस का one upon three. Okay, nine minus one upon three आपका होगा एट अपॉन थ्री के इक्वल। अब आपको एट को डिवाइड करना है थ्री से, वही आपका परफेक्ट स्क्वायर होने वाला है। जब आप एट को थ्री से डिवाइड करोगे तो थ्री टू ज़ा सिक्स। ओके, तो यहाँ पे आप माइनस करके आपका टू आएगा, डेसिमल डे तो आपको आना ही चाहिए, इतना तो आना ही चाहिए। थ्री सिक्स ज़ा ट्वेल्व, सॉरी थ्री सिक्स ज़ा एटीन, यहाँ पे आ गया टू। ओके, डेसिमल लगा हुआ है तो आप एक और ज़ीरो ले सकते हो। अब क्या हुआ, ये जो क्वेश्चन है आपका रिपीट होता जाएगा। ओके, ये जो क्वेश्चन है आपका रिपीट होता जाएगा। अब आपको क्वेश्चन को यहीं रोक देना है। अब हमें देखना है डिवाइड होके जो भी आंसर आया है वही आपका अंडर रूट सेवन का परफेक्ट स्क्वायर हो गया। ओके, आज हम आज हमने इस वीडियो में Non Perfect Square Number का रूट निकालना हमने सीखा है। इस तरीके से आप किसी भी Non Perfect Square Root को आप निकाल सकते हो। And thank you, wait for the next video.